नमस्कार मैं हूँ आपकी साथ अंकिता पाल ब्रोटिंगी शुरुवात करते हैं कॉंगर्स अध्यक्ष करन महरा ने प्रदेश कारेले में प्रेस कॉंफेंस की है और साथ ही जिसमें उन्होंने अगामी लोग सभा चुनाव से पहले जन्ता से पांच गारेंटी की बात की है जिसको लेकर बिज़ेपी के प्रदेश प्रभारी और प्रदेश अध्यक्ष की पतिक्रिया भी सामने आई है विजेपी के प्रदेश प्रभारी दुशन्त गौतम ने भी कहा कि जो मोदी जी बोलते हैं वे गारंटी भी गारंटी है और जो गारंटी दे रहे हैं वे सबसे पहले हिमाच्वल करनाटा का उतेलंगना में करके दिखाएं उसके बाद ही वे जन्ता को बताएंगे और इसके साथ ही बिजेपी प्रदेश अध्यक्ष वेनभट ने कॉंग्रेस द्वारा जन्ता को बताई जा रही पांच गारंटी का भी कहा कि कॉंग्रेस को पहले अपनी पार्टी को बचाने के लिए गारंटी जन्ता को देनी ऐसे आपको बताते चलें कि कॉंग्रेस पर जम कर निशाना भी साधा है महराकबार और बिजए पी ने भी पलटवार किया है दरेसल मोदी की गारेंटी की भी गारेंटी है उन्हेंने कहा कि मोदीजी जो गारेंटी देते हैं उसकी भी वो गारंटी देते हैं कि वो अपनी गारंटी को पूरा करेंगे कॉंग्रेस पर उन्होंने जम कर निशाना भी साधा साथी महारा का वार पर जो है वो भी जेपी ने पलेट वार भी किया है आप तस्वीरे भी देख सकते हैं जो कि जहां पर सीमधा में भी हैं और साथ है आपको बताते चलें कि लगातार लोकसभा चुनाव नजदीक हैं जिसको लेकर सभी पार्टियां अपने दमखल दिखाने के लिए लगातार जनता के बीच जा रहे हैं पूरे देश को बता है जो बोल रहे हैं उनसे बोलो हो जड़ा हिमाचल में करके दिखाएं करनाटक में करके दिखाएं तेलंगाना में करके दिखाएं फिर जाके जनता को बताएं लोग सबत चुनाव से पहले उत्वाखन कॉंग्रिस को बड़ा जटका लगा है। आपको वजाते चले कि कल ही मनियज खंडूरी ने सोशल मीडिया के माध्यम से जानकारी दी कि उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी को छोड़ दिया है तो वहीं कॉंग्रेस को एक बड़ा ज़टका भी लगा था लेकिन कुछ भी पता नहीं चलना था कि आखिर उन्होंने सिफ़ अपक्यों दिया और कौन सी पार्टी जोईन करेंगे तो आप दोसी देख सकते हैं जहां पर कॉंग्रेस में पहले सिफ़ा दिया और आज वह बीजेपी का दामन थाम दिया है ज़ब उन्होंने कॉंग्रेस क्यों छोड़ी है तो उन्होंने क्रिएगश करते हुए बताया कि वो प्रिद्धान मंत्री नरेंद्र मोधी के कार्यों से काफी ज़्यादा प्रभावित थे जिसको लेकर उन्होंने कॉंग्रिस का दामन छोड़ा और बिज़ेपी का दामन ठाम दिया है अगर मुझे बाइस में अगर मैं बेटांसर वाकर चुनाव में लड़ना चाह रहा था और जहां तक यहां की बात में छोटी बात या उची बात नहीं करूंगा जिसको पता है क्या होने वाला था उसको पता तो पॉल्टिकल फूचर किस तरह से देखते हैं कि बड़ी बिरासत रही है किस तरह से देखते हैं मैं आपको इस पश्च पताना जाओंगा कि यह अधिक भारती जनता पार्टी ने हमारे परिवार के पर बहुत है कि पताजी को नहीं दोबर मुक्य मंत्री बनाया है मेरी बेंको ब्राइब देक्षा बनाया है मैं सिरफ एक कारिकर्ता के मारत दम से मैं काम करना चाहता हूं नहीं पार्टी काम देगी मैंने पहली भी बोल रखका है मुझे कोई अभी बता रहा हूं आ कोई कि चाहत है कि दो का कारिकर्ता निर्माना बहुत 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 है नहीं रहा है कि मनीजी अपने परिवार में आज परिवार में आप आए और आपका जो और मैं जानता हूं उस समय में आपके साथ अन्यकों लोग दूरे दीरे दीरे आगा में कुछ दूरों के आप दिखे लिए बड़ी संग्चा में और अच्छे लोगों भी आते हैं उन सब को आपको दाते चलें कि कॉंग्रेस को एक बड़ा जटका लगा है दरसल मनीश कंडूरी ने बिजेपी को जोईन कर लिया है दरसल कुछ यह कल ही उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी से स्टीफा दिया था और जिसके बाद में आज उन्होंने बिजेपी का दामन धाम लिया उन्होंने साफतोर पर कहा कि वो काफी प्रभावित थे प्रधान मंतूरी नरिंद मोदी की नीतियों से जिसको लेकर वो बिजेपी में शामिल हुए हैं आपको बताते चले कि मनीश खंडूरी ने बिजेपी में शामिल हो गए हैं जिसके बाद उन्होंने प्रसकारों के सभी सवालों का जवाब भी दिया है और साथ ही उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस को उन्होंने इसलिए छोड़ा क्योंकि वो प्रधान मंतूरी नरिंद मोदी की नीतियों से काफी ज़दा प्रभावित थे साथ उन्होंने लोगसभा चुनाव को लेकर भी सीथ को लेकर भी बातचीत की है उन्होंने कहा कि लगतार लोगसभा चुनाव भी नजदीक हैं और जिसको लेकर उन्होंने बिजेपी का दामन थाम लिया है आपको वजाते चले कि कॉंग्रेस से एक दिन पहले ही उन्होंने स्तीफा दिया था और उसके बाद बीजेपी पार्टी जॉइन कर ली है और उनके साथ सियम धामी भी नजर आ रहे हैं पस्वीर देख सकते हैं जहां पर खुद पार्टी की सदस्ता सियम धामी न दिलाई है सियम पोशकर सिंह धामी भी मौके पर पहुचे और वहां पर पहुचकर कर मनीश खंडूरी को बिजेपी में शामिल किया और साथ ही बिजेपी का पट्टा पहना कर उनका पार्टी में स्वागत भी किया है आपको वजार चले के मनीश खंडूरी ने कल ही सोशल मीडिया के माध्यम से ये जानकारी की थी प्लाले हाँ रुकते हैं छोड़े सब्वेक के लिए प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी ने करोनों देशवासियों को दी है सम्मान पूर्वक और खुशहाल जीवन की गारंटी आप ये भली बाती जानते हैं मोधी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी देव भूमी उत्तरखंड इस विकास यात्रा का महतबून हिसा है राज में लगातार फैल रहा है हाईवे और सडकों का नेटवार्क दिल्ली देहरादून एक्सप्रेस वे से समय की बचत होगी और निवेश के रास्ति खुलेंगे यानि मजबूत अर्थवैवस्था की गारंटी चार धाम औल वेदर रोड और चार धाम रेल लाइन से श्रधालों को मिली है सुरक्षित और सुगम चार धाम यात्रा की गारंटी राज के दूरस्थ गावों तक पात्र लाभारतियों को अनेक कल्यान कारी योजनाओं से जोड़ा गया है बीम आवास योजना से घरीब परिवारों को मिली है तक के घर की गारंटी बीम स्वभागे योजना से बिजली जल जीवन मिशन से स्वच पानी बीम घरीब कल्यान अन योजना से राशन और आयुशमान भारत योजना से पाच लाग रुपे तक मुफ्त इलाज की गारंटी महिलाओं के जीवन में बड़े इस्तर पर सुधार आया है उजवला योजना से मिले मुफ्त गैस कनेक्शन से धुआ रही तीधर और लगपती दीदी योजना ने आर्थिक सशक्ति करण की दी है गारंटी पी-म किसान सम्मान निधी से साल में 6,000 रुपे की गारंटी मोधी सरकार की गारंटी उसके पास भी है जिसके पास गारंटी देने के लिए भी कुछ नहीं पी-म स्वानिधी योजना से स्ट्रीट वेंडर और प्रधान मंत्री मुद्रा योजना से लगू वैवसायों को मिल रही है आसान कर्स की गारंटी हर वर्ग का हो रहा है कल्यान सभी के लिए खुल रहे हैं खुशहाली के द्वार क्योंकि हर उत्तराखंड वासी को मिली है म समुदी सरकार की गारंटी कानिकाओं के लिए प्रयाख्यात महाम्रत्युम्जय महादेव मंदिर देव भी दूरा की है जहां पर आपको बताते चले कि महाश्रवरात्री के पर दिन भर बड़ी संख्या में शुधालों करता लगा रहा और महाम्रत्युम्जय महादेव मंदिर में सद्यों से महाश्र पर रात्री जागन का विशेश महत्व होता है और यहां पर महाश्रवरात्री के पर पर्मानिता भी है कि नई संतान दंबत्ती को संतान की प्राप्ती होती है आपको बताते चलें कि महाश्रवरात्री के पर पर लगातार भक्तों का दाता लगा रहा तो वहीं आपको बताते चलें कि चमोली में महामर्तिम्जय महादेव मंदिर का बड़ा ही महत्व है कई विध्यों के अनुस्तान के लिए यहां पर संपन है प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी ने करोणो देशवासियों को दी है सम्मान पूर्वक और खुशहाल जीवन की गारेंटी आप ये भली बाती जानते है कि मोधी की गारेंटी यानि गारेंटी पूरा होने की गारेंटी देव भूमी उत्तरखंड इस विकास यात्रा का महत्पूर्ण हिसा है राज में लगातार फैल रहा है हाईवे और सडकों का नेटवार्क दिल्ली देहरादून एक्सप्रेस वे से समय की बचत होगी और निवेश के रास्ते खुलेंगे यानि मजबूत अर्थवैवस्था की गारेंटी चार धाम औल वेदर रोड और चार धाम रेल लाइन से श्रधालूओं को मिली है सुरक्षित और सुगम चार धाम यात्रा की गारेंटी राज के दूरस्थ गावों तक पात्र लाभारतियों को अनेक कल्यान कारी योजनाओं से जोड़ा गया है पीम आवास योजना से खरीब परिवारों को मिली है पक्के घर की गारेंटी पीम सौभा के योजना से बिजली जल जीवन मिशन से स्वच पानी पीम घरीब कल्यान अन योजना से राशन और आयुशमान भारत योजना से पाच लाग रुपे तक मुफ्त इलाज की गारेंटी महलाओं के जीवन में बड़े इस्तर पर सुधार आया है उजवला योजना से मिले मुफ्त गैस कनेक्शन से धुआ रही तीधर और लगपती दीदी योजना ने आर्थिक सशक्ति करण की दी है गारेंटी पि-म किसान सम्मान निधी से साल में 6,000 रुपे की गारेंटी मोधी सरकार की गारेंटी उसके पास भी है जिसके पास गारेंटी देने के लिए भी कुछ नहीं पी-म स्वानिधी योजना से स्ट्रीट वेंडर और प्रधान मंत्री मुद्रा योजना से लगू वैवसायों को मिल रही है आसान कर्स की गारंटी हर वर्ग का हो रहा है कल्यान सभी के लिए खुल रहे हैं खुशहली के द्वा क्यूंकि हर उत्तरा खंड वासी को मिली है मोदी सरकार की गारंटी प्रकिबाद स्वागत है आप सभी का रुख करते हैं खबरों की तरब सीम पुशकर सिंग धामी ने आपको बताते शोले कि देहरादून और मसूरी में कई योजनाओं की सोगार दी है जहाँ पर 200 करोड की कई योजनाओं का शिलान्याथ और लोकार पढ़ किया गया और इस मौके पर क्याभिनेट मंतरी प्रेम चंड अग्रवाल ने कहा कि उनके सरकार का सद्धान्त है कि जो योजनाय गोशित करते हैं उनका शलन्यास किया जाता है और शलन्यास के बाद में लोकार पढ़ कर उसे पूरा किया जाता है उन्होंने ये भी कहा कि प्रदेश में ऐसी बहुत सारी योजनाय हैं जिनका शिल अन्यास हुआ tha आज उनका मुख्य मंत्री के तरप से लोकार पढ़ हो रहा है क्याबिनेट मंत्री ने ये भी कहा कि भारती जल्दा पार्टी की सरकार लगातार अपने प्रदेश के विकास के लिए कारी कर रही है आपको बजाते चुले कि सीम पुषकर सिंग धामी ने तेहरादून और मसूरी को एक बड़ी सोगात दी है आप तस्वीर देख सकते हैं जहां पर सीम धामी मौके पर पहुचे थे और कई योजनाओं का लोकारपणों शिलन्यास किया दान्त बनाया है कि जो योजनाएं हम लोग घोशीत करते हैं उसका शिलानयास भी करते हैं जो शिलानयास करते हैं उसको पूरा करें लोकारपन भी करते हैं ऐसी बहुत सी योजन है जिसका आज माने मुख्यमंत्री जी द्वारा जो हमने पिछली दिनों शिलानयास किया था उनका आज यहां लोकारपन हो रहा है और सवाल लोकसभा का नहीं है क्योंकि यह सतत चलने वाली प्रक्रिया है हमारी सरकार भरतिंता पार्टी की सरकार माने जामेजी सरकार लगातार जो है अपने इस परदेश के लिए अने को एके ऐसे विकास कारे कर रही है जो लगातार आप देखते हैं यह बाठीक है सहीं को समाने सामने लोकसभा के चुनाओ है अब चुनाओ को भी हम यदि बात कहें तो जनता आज हमारे साथ इसलिए चल रह प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी ने करोनों देशवासियों को दी है समान पूर्वक और खुशहाल जीवन की गारंटी आप ये भली बाती जानते है कि मोधी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी डेव भूमी उत्तरखंड इस विकास यात्रा का महतबून हिसा है राज में लगातार फैल रहा है हाईवे और सड़कू का नेटवर्क दिल्ली देहरादून एक्सप्रेस वे से समय की बचत होगी और निवेश के रास्ते खुलेंगे यानि मजबूत अर्थ वैवस्था की गारंटी चार धाम औल वैदर रोड और चार धाम रेल लाइन से श्रधालूओं को मिली है सुरक्षित और सुगम चार धाम यात्रा की गारंटी राज्य के दूरस्थ गावों तक पात्र लाभारतियों को अनेक कल्यान कारी योजनाओं से जोड़ा गया है पीम आवास योजना से घरीब परिवारों को मिली है पक्के घर की गारंटी पीम स्वभा के योजना से बिजली जल जीवन मिशन से स्वच पानी पीम घरीब कल्यान अन योजना से राशन और आयुश्मान भारत योजना से पाच लाग रुपे तक मुफ्त इलाज की गारंटी महलाओं के जीवन में बड़े इस्तर पर सुधार आया है उज्वला योजना से मिले मुफ्त गैस कनेक्शन से धुआ रही तीधर और लगपती दीदी योजना ने आर्थिक सशक्ति करण की दी है गारंटी पी-म किसान सम्मान निधी से साल में 6,000 रुपे की गारंटी मोधी सरकार की गारंटी उसके पास भी है जिसके पास गारंटी देने के लिए भी कुछ नहीं पी-म स्वानिधी योजना से स्ट्रीट वेंडर और प्रधान मंत्री मुद्रा योजना से लगू वैवसायों को मिल रही है आसान कर्श की गारंटी हर वर्ग का हो रहा है कल्यान सभी के लिए खुल रहे हैं खुशहाली के द्वार क्योंकि हर उत्तराखंड वासी को मिली है मुदी सरकार की गारंटी जी ने भी बताया कि सरकार योजनाओं की जो न्यूं तो रखती थी और चुनाओं के बाद उन्हें करना भूल जाती थी लेकिन हमारी सरकार जिन योजनाओं का भी सिलान्यास करती है उनका लोकारपण भी करती है क्योंकि हमारी सरकार हर चेत्र के संतुलित विकास पर हमने venantनें द्यान के दीत किया है चाहे सहरी चेत्रों चाहे ग्रामीन्षों चाहे अरद सरकारीचेत्र talks ए सब्rib Cao के विकास के पड़तिय हं संकलबत है हमारां जोर है कि सतका संतुष्टीकरण होना चाहिए süपिकरण किसी का नहीं होना चाहिए जो बोर्ड बैंक की राजनीती चलती थी अब बोर्ड बैंक की राजनीती समापत हो रही है अब विकास आधारीत राजनीती आके बढ़ रही है हमारे प्रदानमत्री मोधी जी के ने तो तुम्हें डबल इंजन की सरकार ना जाती का सारा लेती है ना जूट का सारा लेती है हम कर्म करने पर विश्वास करते हैं हम जो भी कहते हैं आपके आशिरवात से कहते हैं आपके समर्धन के कारण से कहते हैं और जो भी हम वहाजा करते हैं, उसे हर हम में, पूरा कर के दिखाते हैं, और आगे भी, जो कहेंगे, उसे हर हमें, पूरा करके दिखाएंगे。 वहाइयों वहनों आज आदनी मोदी जी निक्तित्म में कमारा दे्ष टेजी से आगे बढ़ना है तक न इस त्रक्ति शुरच्या आर्थिग संब्रद्दी आजका सम्मानओ आजएक इुकास रोजगार सुरोजगार ओदोर हरे एक चाहत्र में आज दुनिया भारत का दर्सन कर रही है आज भारत के रुपका इंतजार हर एक मौके पर होती है भारत की ताकत को यह सब बाते जो दुनिया के अंदर आज हमारे काम है वह भारत को प्रतिष्टित करने का काम कर रहे हैं भारत को एक नई पैचान देने का क काम कर रहे हैं देश के भिकास की तरही आद्ट देव भूमी उत्रखंड माइए करेरी से तेजी से है लोगों की धारणा बद लिए उत्राघंड के प्रति एक अपको आई आढ़ भारत वर्ष के मतत पूरी दुनिया के अंदर बना हैं अाध भ्यूमी में विकास के हमें इतने बोटव से जिताएंगे 50,000, 40,000 तो इस बार इनहीं है सथाल बोटवसु रद उन्हों पह एंगे 70 पर सबसेंट डी नीद बोटिंग जो टोटल बोटिंग जो राजपुर विधानसबा सम्नित का पर करीा स्बैजिए 145² जोड़ देंगे और भीड़े भाई ने कहा कि जो है पिछली बार पहले लपर पर थे इस बार फिर उससे ज्यादा करेंगे हम तो अगर यह हम सब कह पा रहे हैं इतनी ताकत अगर किसी ने दीए तो यह थाकत आप लोगोंगे दीए आपकी ताकत के दम पर जो भी हम काम कर पा रहे हैं वो इसलिए कर पा रहे हैं कि जैसा अभी कहा इनों ने की एक मिठक तोड़ने का काम एक परिपाटी बदलने का काम किसी ने किया है और रात दिन जो हम लोग प्रियास कर रहे हैं जो अभी मेरे बारे में ही कह रहे थे कि मैं दिन में यहां होता हू म başenders करेकरव में में होता हूं फिर इक्री पर कनी के Rat Town ये सारी उर्जा अगर किसी से प्राफ्ट होती है तो बाई व वह⁇नों आप से प्राफ्ट होती आप से प्रेवित होता है कि हर छनुल और हर पन div के वु के लिए वो Нधरिभी नपने कि देव भूमिन में विकास के कारे होने के साथ ही नौजवानों के लिए रोजगार के भी आउसर तेजी से बड़े हैं नागरिकों की जो सुविधाएं उन सुविधाओं का भी विस्तार हुआ है बहुत सारे काम जो बहुत सालों पहले हो जाने थे वो काम अब जाकर धरतल उत्र दक्रे पहलेगी सारकारों में विकास का इन्यन था उस विकास के इन्यन को जंक लग गया था है वह इंचन बैड गया है वह इंचन चलों ही निहीं रहा था ढ हमारे यौभाeed हाटास हो गए थे नागरिकों की सुविधाओं का वाओ हो गया था गरीबों की कि कि जो यूंदान की रहा है अ इसा आप जी पर जीकित कब लोहां को व्युक्राइएन्ड फर्चीजीद कने थी युदफ में उसकर कोई सौदा नहीं उन दुकानों को बंद करने का काम, देश की जंता ने भी कर दिया, उत्राघंड की जंता ने भी कर दिया, क्योंकि उन्हों ने हमेशा केवल और केवल अपने परिवार की चिंता करी, अपने दल की चिंता करी, अपनी पार्टी की चिंता करी, ऐसी पाटियों ने ऐसी सरकारों ने उस समय सब के जीवन के साथ खिलवार करने का काम किया नौजवान किसान सब के हितों को उनके हितों पर उठारा गार करने का काम पहले की सरकारों ने किया और तो और हम जहां देव भूमी उत्राखंड के रहने वाले हैं हम दीर भूमी उत्राखंड के भी हैं 1947 से लेकर अगर आज तक की हम बात करें तो देश का कोई भी युद्ध हुआ हो देश तो आइस बुड़ में अतना ही नमस्कार